हेलो फ्रेंड्स, आप सबका EasySeekh में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ढोकला बनाएँगे। यह ढोकला बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट होता है। आप ढोकला कई बार बेसन से बनाए होंगे। आज हम अलग तरीके का ढोकला बनाएँगे। आप इस तरह बनाइए और अच्छा लगा तो लाइक करिए और शेयर करिए। आइए देखते हैं कि हम इसको कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हम एक कटोरी बेसन लेते हैं और एक कटोरी दही और बेसन के फोर्थ भाग में मैदा और फोर्थ भाग में सूजी लेंगे और इसमें डालने के लिए तीन चम्मच चीनी लेते हैं और आधा चम्मच बेकिंग सोडा और थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी और फोर्थ चम्मच नमक लेंगे। इन सबको हम एक बाउल में मिक्स कर लेंगे। एक बाउल में हम बेसन, मैदा, सूजी, चीनी, नमक, हल्दी और खाने वाला बेकिंग सोडा डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें हम दही को अच्छे से फेंट लेंगे और धीरे धीरे करके डालेंगे। दही को धीरे धीरे डालते हैं और चम्मच से मिलाते रहते हैं। मिलाने के बाद हमें घोल बनाने के लिए अभी पानी की ज़रूरत है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। ढोकला बनाने के लिए हमें गाढ़ा घोल बनाना है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हैं, जिससे हमारा घोल पतला ना हो जाए और इसको हम मिलाते रहते हैं। कुछ देर मिलाने के बाद यह गाढ़ा घोल बन जाता है और यह एक स्मूथ पेस्ट हो जाता है। ढोकला बनाने के लिए यह हमारा परफेक्ट घोल तैयार हो गया है। हम न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला घोल बनाएँगे। यह हमारे बीच का घोल है जिससे ढोकला अच्छे से बनेगा। अब इसको हम फूलने के लिए ढक कर रख देते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो अब आधा से एक घंटा रख देंगे। एक घंटा बाद देखते हैं फूल गया है और बहुत ही हल्का और स्मूथ पेस्ट बन गया है। यह देखिए, यह रनिंग वे में गिर रहा है। यह ढोकला बनाने के लिए परफेक्ट है। अब इसको हम मिक्स करने के बाद एक ट्रे लेते हैं। हम ढोकला माइक्रोवेव में बनाएँगे, इसीलिए माइक्रोवेव का ट्रे लेकर इसके चारों तरफ़ अच्छे से घी लगा लेते हैं।
घी या तेल लगाने के बाद इसमें हम अपने सारे घोल को डाल देंगे। आप ढोकला कढ़ाई या भगोना में बनाना चाहें तो इसी तरह आराम से बन जाएगा। उसके लिए हम कोई मेटल के बर्तन का यूज़ करेंगे। अब इसको हम माइक्रोवेव में बनाएँगे। माइक्रोवेव में पकाने के लिए हम इसमें रख देते हैं और पाँच मिनट का टाइम लगाते हैं। इधर हम तड़के की तैयारी करते हैं। तड़के के लिए करी पत्ता लेते हैं, छोटी वाली आधी चम्मच राई और दो हरा मिर्चा लंबे टुकड़ों में कटा हुआ लेंगे। तड़का बनाने के लिए एक फ्राई पैन में हम दो चम्मच घी डाल देते हैं और उस घी में हम करी पत्ता को डाल देंगे। घी गर्म होते ही करी पत्ता के डालने के बाद इसमें हम राई डाल देते हैं और राई डालने के बाद कटे हुए हरे मिर्चे को डाल देंगे। इसमें हम चार से पाँच चम्मच पानी डालते हैं और पानी डालने के बाद इसमें हम डेढ़ चम्मच चीनी डाल देते हैं। चीनी को घोलने के बाद एक बॉयल आने तक उबाल लेते हैं। अब हमारा ढोकला भी बनकर तैयार हो गया है। आइए इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। यह बहुत ही स्पंजी होता है। इसको हम चाकू से आराम से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं और बनाए हुए तड़के को इसके ऊपर डाल देंगे, जिससे यह कटे हुए पीस में नीचे तक चला जाए और ढोकला में तड़के का टेस्ट आ जाए। यह देखिए, हम निकाल कर दिखा रहे हैं, यह कितना स्पंजी है और खाने में यह बहुत ही जूसी, मीठा, टेस्टी लगता है। आप इस तरह बनाइए और बताइए कैसा लगा।